कि रोलेसे मैं शुरू से कह रहा हूं हिंदु धर्म को डैमेज करने की साजिश चल रही है योजना बद्ध तरीके से काम हो रहा है और इसके जम्यदार हिंदुओं तुम खुद हो तुम राधे मा को तुम आन लोगे आशाराम बापु को मान लोगे राम रहीम को मान लोगे मंदिर जाने में शरम आती है कुछ हिंदुओं को मैं ऐसा जानता हूं जिनके पास पैसा है वो अपने आपको बुद्ध जीवी समस्ते हैं उनको कहते हैं कि मैं अब मंदिर अंदिर जाने के कोई आविशक्ता नहीं है मुझे तो सब कुछ मिल गया हिंदुओं का प्रॉब्ल चले जाएंगे वहां भी चाधर चढ़ा देंगे लेकिन ब्रह्मा विश्णु महे शंकर भगवान राम सीता क्रश्न भगवान मालक्ष्मि मैया बद्री नाद ये सब जगे जाने में उनको शरम आती है उस उसने तो गरीब लोग जाते हैं अच्छा बहुत सारे हिंदू ब को मानते हैं वह वैश्णु देवी नहीं जानते वैश्णु देवी जाने वाले लोग तिरुपति नहीं जाते जो तिरुपति को मानते हैं वह राम मंदिर में उनको इंट्रेस्ट नहीं है तो इस तरह से आपस में ही फूट पड़ी हुई हमें एकता नहीं है आप खुदी आकलन करें, खुदी सोचें, दीपा वाली धीरे-धीरे समापत हो रही है, दीपा वाली को बंद कराया जा रहा है, प्रदूशन होता है, वाई दूश्रीत होती है, पटाकों का शोर होता है, दीपा वाली ना मनाए, होली ना मनाए, पानी की बरबादी होती है, होली ना मनाए राम लीला बंध होई गई है जाद अतर जगे राम लीला बंध हो गई हूँ तो योगी जी ने अभी आउध्या में आरम्ध करवाई और इक खास तोर से कुछ पटिकुलर एक धर्म के लोग हैं फिल्म के डिरेक्टर विब सीरिस की डिरेक्टर जो इस तरह की नापाक हरकत कर जाए विए चाये पीके फिल्म है अमीर खाण हो चाये सैफअली खान हो और चाये तंदो का डिरेक्टर वह यह सब योजना बंध तरीके से प्लैनिंग करके कर रहे हैं तुम लोग कितनी भी प्लैनिंग कर लों लेकिन हिंदु धर्म इतना छोटा नहीं इतना सूक्ष्म मे ही है कि तुम इसको डैमेज कर पाओगी लेकिन हिंदू तुम इनको करने क्यों दे रहे हो एक साथ खड़े हो आगे हो माना कि बहुत सारे हिंदू है उन्होंने बड़ी तरक्की कर लिये बड़ा पैसा कमा लिया विदेश आते जाते हैं वो इन छोटी बातों में नहीं बड़ा बड़ा हर्दे रखो हर्दे बड़ा रखो बड़ा हर्दे रखने की सिर्फ हम लोगों ने ठेका लिया है हिंदू ने ठेका लिया है हिंदू भाईयों बेनों आप दूसरे धर्म का आदर करते हैं इस्दत करते हैं यह बहुत अच्छी बात है स्वागत योग है ल कुछ